अस्सलाम वालेकुम, my name is Haris Ahsan. आज का जो टॉपिक है हमारा aggregate Function का in SQL Server। Aggregate function जो है SQL Server के अंदर क्यों यूज़ किए जाते हैं, होते क्या हैं ये? An aggregate function allow you to perform a calculation on a set of values. ये जो है कुछ कैलकुलेशन परफॉर्म करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। To return a single scalar value, और ये मुझे क्या रिटर्न करते हैं? सिंगल वैल्यू रिटर्न करते हैं। We often use aggregate function with group by and having clause. हम जो है aggregate Function अक्सर औकात किसके साथ यूज़ कर सकते हैं? group by और हैविंग क्लॉज के साथ, ठीक है, ऑफ द SELECT statement में। अब कितने टाइप के होते हैं aggregate Function? होते हैं मेरे पांच टाइप के। कौन कौन से? एवरेज, काउंट, मिन, मैक्स और सम। एवरेज यानी कि calculate average of a set of values, ये जो है मेरी एवरेज कैलकुलेट करेगा। काउंट क्या करेगा? मेरे जो है डाटा काउंट करेगा, count rows in a specified table और व्यू, किसी ख़ास टेबल या फिर व्यू में से रॉस काउंट करेगा। मिन जो है डाटा में से मिनिमम वैल्यू देगा। मैक्स मेरी मैक्स वैल्यू रिटर्न करेगा। और सम क्या करेगा? सम ऑफ वैल्यू, यानी कि वैल्यू का सम कर देगा, सबको ऐड करके शो करा देगा। क्लियर है? खैर पहले आ जाए मैक्स और मिन पे। इसका सिंटैक्स क्या है, लिखने का तरीका क्या है? पहले मैं लिखता हूँ SELECT statement, उसके बाद aggregate Function मैक्स या मिन, उसके बाद column name from table name. ठीक है, पहले मैं क्या लिखता हूँ, मैं जो है SQL Server ओपन किया, मैंने लिखा SELECT मैक्स और यहाँ आएगा मेरा कॉलम नेम। फ़र्ज़ करें मेरा एक टेबल है टीबीएल मार्केटिंग का, इसके अंदर जो है कुछ रिकॉर्ड है, तो मैंने क्या सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से सैलरी वाला कॉलम सेलेक्ट कर लिया। मैंने यहाँ पे लिखा सैलरी फ्रॉम, ये कॉलम किस टेबल के अंदर है, टीबीएल मार्केटिंग के अंदर है। मैंने इसको सेलेक्ट किया और एग्जीक्यूट कर दिया। इसने मुझे क्या रिटर्न करी, जिस भी एम्प्लॉय की मैक्स सैलरी थी वो रिटर्न कर दी सिक्सटी थाउजेंड। इसी तरीके से मैं यहाँ पे मिन लिखूंगा तो ये क्या करेगा, जिस एम्प्लॉय की सबसे कम सैलरी होगी मुझे ये वो रिटर्न कर देगा। देखिए थाउजेंड सैलरी इसने रिटर्न कर दी। ठीक है, ये मेरी जो है एक सिंपल सी एग्जांपल हो गई। इसके साथ जो है मेरे पास एक कुछ एक कॉम्प्लेक्स क्यूरी है थोड़ी, इसको मैंने यहाँ कॉपी किया और पेस्ट। इसमें क्या लिखा हुआ है, select product ID, product name और लिस्ट प्राइस, यानी कि मैंने तीन कॉलम सेलेक्ट करे हुए हैं। कौन कौन से, एक कॉलम प्रोडक्ट आईडी, एक प्रोडक्ट नेम और तीसरा कौन सा है, list price from TBL production. ये मेरा टेबल बना हुआ है, ये मेरा इसी डेटाबेस के अंदर है। ऑफिस मेरा डेटाबेस का नाम है और टीबीएल प्रोडक्शन ये रहा।
ठीक है, इसके अंदर मैं जाऊँ अगर सेलेक्ट टॉप थाउजेंड रोज, ये मेरा टेबल का डाटा आ गया। इसके अंदर तीन कॉलम्स हैं, प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट नेम और लिस्ट प्राइस। तीन प्रोडक्ट लिखी हुई है मैंने। पहली की आईडी वन, नेम क्या है इसका लैपटॉप, इसकी प्राइस कितनी है ट्वेंटी थाउजेंड। एक और प्रोडक्ट है माउस, इसकी प्राइस टू थाउजेंड। एक और प्रोडक्ट है कीबोर्ड, इसकी प्राइस कितनी है थ्री थाउजेंड। ठीक है, मैं जो है अपनी क्यूरी में आया वापस, क्या लिखा हुआ है, ये मैं तीन कॉलम सेलेक्ट कर लिए, तीनों कॉलम कहाँ पे है मेरे इस टेबल के अंदर है। ठीक है, उसके बाद मैंने क्या कहा, मैंने जो है Aggregate Function के साथ वेयर क्लॉज यूज़ किया हुआ है। कौन सा वेयर क्लॉज, क्या लिखा हुआ है, where list price equals to select, list price select कर लो, कौन सी, जिसकी सबसे मैक्स प्राइस हो, जिसकी मैक्स लिस्ट प्राइस हो, फ्रॉम कहाँ से, टी बी एल प्रोडक्शन से। ठीक है, मैंने इसको जो है सेलेक्ट किया और एग्जीक्यूट किया। देखिए मुझे क्या हुआ, जिस प्रोडक्ट की बिल्कुल सबसे मैक्स प्राइस थी मुझे जो है वो शो हो गई, उसकी पूरी डिटेल के साथ, इसकी आईडी शो हो गई, इसका नेम और इसका, इसकी प्राइस जितनी भी थी। इसी तरीके से मैं अगर यहाँ मिन लिखूँ तो मुझे जिसकी मिनिमम प्राइस होगी वो शो हो जाएगी। एग्जीक्यूट। ठीक है, दो की बिल्कुल सेम है, मुझे उन दोनों की प्राइस शो हो गई। खैर इसके बाद क्या है, ये मेरा मैक्स मिन था। इसके बाद क्या है मेरा काउंट, एवरेज और सम। काउंट यानी कि मुझे जो है काउंट करना, तो मैंने जो है इसको यहाँ से कॉपी किया और यहाँ मैंने इसको पेस्ट कर दिया। ठीक है, select count ID from TBL marketing. ठीक है, मैंने क्या कहा है, मुझे क्या काउंट करवाना है, आईडी काउंट करवाना है कि कितने एम्प्लॉयज़ की आईडी लिखी हुई है इस वक्त, किस टेबल में से, मार्केटिंग के टेबल में से। सेलेक्ट किया और एग्जीक्यूट, इसने मुझे काउंट करके दे दिया फोर्टीन। ठीक है, एवरेज का एवरेज क्या करेगा, मेरा जो है एवरेज निकाल के दे देगा। अच्छा पहले सम है, सम कर लेते हैं। इसको जो है यहाँ पेस्ट किया, मैंने कहा सेलेक्ट सम, सेलेक्ट करो, वो सम करो, किस चीज़ का सम करना है, कॉलम नेम कौन सा है, मैंने कहा सैलरी का सम करो। ठीक है, ये सैलरी कॉलम किस टेबल के अंदर है, ये टेबल है मेरा फ्रॉम टीबीएल मार्केटिंग। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इस टेबल के अंदर जाता हूँ, सेलेक्ट टॉप थाउजेंड रोज, ये देखें ये सैलरी का कॉलम है, ये यहाँ पे सब एम्प्लॉयज़ की सैलरी लिखी हुई है। तो इस क्यूरी, ये क्यूरी क्या करेगी, इस सब का जो है एवरेज निकाल के ले आएगी, सॉरी सम करके ले आएगी पूरे सैलरी कॉलम का। इसको मैंने सेलेक्ट किया और एग्जीक्यूट, इसने क्या किया, पूरी सैलरी जितने भी एम्प्लॉयज़ की सैलरी है उन सबका इसने सम कर दिया।
अब एवरेज निकालना है, सिंपल मैं जो है यहाँ पे aggregate function चेंज कर दूंगा, क्या लिख दूंगा, एवरेज। ये इसने मुझे क्या फाइंड कर दिया, सैलरी कॉलम का मुझे एवरेज निकाल के दे दिया। अच्छा, मेरे यहाँ जो है सारे पांचों के पांचों aggregate function कंप्लीट हो गए। अच्छा, इसके साथ क्या है, मेरे पास कुछ क्लॉज रह गए थे जो हम लास्ट वीडियो में देख रहे थे, इज नल और group by. इज नल क्या है, फ़र्ज़ करें मेरा जो है डाटा लिखा हुआ है और मुझे वहाँ पे जो है कुछ नल वैल्यूज़ हैं। कैसे, मैंने जो है ये कॉपी किया और मैंने इसको यहाँ पेस्ट कर दिया। मैंने क्या कहा, मेरा ये ऑर्डर वन, अच्छा मैं वापस इसमें जाता हूँ, मेरा जो प्रोडक्शन का टेबल है, मैंने इस पर किया राइट क्लिक और एडिट टॉप थाउजेंड रोज। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ आईडी फोर, इसका नाम रख दिया मैंने हेडफोन, ठीक है। प्रोडक्ट नेम क्या है, हेडफोन। मैं इसकी लिस्ट प्राइस खाली छोड़ रहा हूँ। अच्छा, नहीं छोड़ सकता मैं इसकी प्राइस, मैंने ये दे दी। अगर मैं इसको मैंने दी आईडी कितनी दी, फाइव। अगर मैं इसका प्रोडक्ट नेम नहीं लिखूँ लेकिन मैं इसकी अमाउंट लिख दूँ, हाँ ठीक है, मैं जो है लिस्ट प्राइस खाली नहीं छोड़ सकता कॉलम, लेकिन प्रोडक्ट ने, प्रोडक्ट नेम वाला कॉलम जो है मैं इस फील्ड को खाली छोड़ सकता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या किया, एक और आईडी लिखी सिक्स, और मैंने इसका प्रोडक्ट नेम नहीं लिखा कि ये किस प्रोडक्ट की आईडी है। सिक्स आईडी जो है मेरी किस प्रोडक्ट की है, और मैंने यहाँ पे इसको अमाउंट दे दी थ्री हंड्रेड, ठीक है। मेरे पास क्या है, दो नल वैल्यूज़ हैं। अब मैं वापस क्यूरी पे आता हूँ अपनी। ये कौन कौन से कॉलम है इसके हैं, प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट नेम और लिस्ट प्राइस। मैंने क्या लिख दिए, पहले टेबल सेलेक्ट कर लिया। टेबल कौन सा है मेरा, TBL from TBL marketing. Column कौन से हैं, सॉरी टीबीएल है मेरा प्रोडक्शन, फ्रॉम टीबीएल प्रोडक्शन नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रोडक्शन, ठीक है। इसके कॉलम नेम कौन से हैं, इसका पहला कॉलम है प्रोडक्ट आईडी, उसके बाद है प्रोडक्ट नेम, उसके बाद कौन सा है इसका list price, product ID, product name और लिस्ट प्राइस। तीसरा कॉलम कौन सा है इसका, लिस्ट प्राइस।
ठीक है, अब मैंने क्या कहा, where product name is null, product name is null, product लिखा हुआ क्या है, ये सेलेक्ट कर लो प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट नेम और लिस्ट प्राइस। ठीक है, तीन कॉलम सेलेक्ट कर लेगा। कहाँ से, फ्रॉम टीबीएल प्रोडक्शन, यानी कि मेरे टेबल प्रोडक्शन से, इस टेबल से। ठीक है, कंडीशन क्या दी है मैंने, where product name is null, जहाँ पे प्रोडक्ट नेम की वैल्यू क्या है, नल हो, कुछ भी ना हो। ठीक है, मैंने इस क्यूरी को सेलेक्ट किया और एग्जीक्यूट कर दिया। क्या दे रहा है, invalid column name product name. अच्छा, इसका नेम क्या है, अगर मैं यहाँ पे जाके देखूँ प्रोडक्ट के बाद अंडर स्कोर डला हुआ है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे प्रॉपर प्रोडक्ट के बाद अंडर स्कोर डालूंगा। ठीक है, अब सेलेक्ट करके एग्जीक्यूट करा तो इसने क्या किया, मुझे वो दोनों प्रोडक्ट शो कर दी जिनके प्रोडक्ट नेम नल थी। ठीक है, एक है प्रोडक्ट आईडी जिसकी फाइव है और इसकी लिस्ट प्राइस है हंड्रेड। ठीक है, मैंने इसका नाम कुछ भी नहीं लिखा हुआ। इसी तरीके से एक और प्रोडक्ट है जिसकी आईडी है सिक्स और इसकी प्राइस कितनी है, थ्री हंड्रेड। इसका ही प्रोडक्ट नेम मैंने नल छोड़ा हुआ है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ इज़ नॉट नल, तो ये मुझे सारा वो डाटा रिटर्न करेगा जिसमें जो है कोई फील्ड नल नहीं होगी, जिसमें जो है प्रोडक्ट नेम वाला कॉलम, इसकी सारी फील्ड में जो डाटा होगा कुछ ना कुछ नल नहीं होगी ये फील्ड। ठीक है, इसने ये मुझे प्रॉपर मेरा डाटा रिटर्न करा दिया। खैर, इसके बाद जो एक और क्लॉज था मेरा वो क्या था, group by. Group by क्या है, group by clause group record into summary rows. मेरा जो है रिकॉर्ड का एक तरीके से ग्रुप बना देगा मेरी रॉस का। Group by return one record for each group. क्या करेगा, हर ग्रुप के लिए एक रिकॉर्ड रिटर्न करेगा। कैसे आप फर्ज करें, मेरे मेरा जो ऑफिस है वो जो है वहाँ तीन शहरों में, कराची, इस्लामाबाद और लाहौर में। ठीक है, अब ये क्या करेगा, कराची में मेरे पाँच एम्प्लॉयज़ हैं, लाहौर में मेरे दस हैं, इस्लामाबाद में मेरे पंद्रह हैं। तो ये मुझे जो कराची के पांच एम्प्लॉय हैं सबका डाटा अलग अलग शो नहीं करेगा, बल्कि लिखा हुआ रहेगा कि कराची का बन जाएगा एक ग्रुप और उसमें लिखा हुआ आ जाएगा फाइव एम्प्लॉयज़। ठीक है, इसी तरीके से लाहौर का टेन एम्प्लॉयज़ और इस्लामाबाद के फिफ्टीन शो करा देगा। ये जो मेरे कह लें एक तरीके से जो सेम कैटेगरी का ग्रुप, सेम कैटेगरी जो होती है उनका ये ग्रुप बना देगा। अच्छा, कैसे मैंने जो है ये मेरी क्यूरी है, इसको मैंने कंट्रोल सी और कंट्रोल वी, क्या लिखा हुआ है, select sum salary comma city name. ठीक है, सेलेक्ट कर लो, यहाँ मैंने Aggregate Function लगाया है सम का, सैलरी का मैं सम कर रहा हूँ, कॉमा मुझे सिटी नेम भी शो कराना है। ठीक है, ये दोनों कॉलम किस टेबल के अंदर हैं, ये है मेरे टीबीएल मार्केटिंग के अंदर, यानी कि ये मेरा टेबल है, ये रहा, इसके अंदर ही दोनों कॉलम है। और group by सिटी नेम मैं ग्रुप किस हिसाब से कर रहा हूँ, मैं इनको ग्रुप कर रहा हूँ सिटी नेम के हिसाब से। पहले जो है मैं ये टेबल दिखा दूँ, इस टेबल के अंदर चार कॉलम है, एक आईडी है, एक नेम, एक सैलरी और सिटी नेम। मैंने group by किस हिसाब से किया है? सिटी नेम से करा है। क्लियर है? अब मैं वापस जो अपनी क्यूरी पे आया और मैं इसको जो है सेलेक्ट करके एग्जीक्यूट करता हूँ। तो ये क्या रिटर्न किया है इसने मुझे जो है तीन मेरे जो है डाटा। अगर मैं वापस जाऊँ यहाँ पे देखें कितनी सिटी लिखे हुए हैं, कराची इस्लामाबाद लाहौर, कराची इस्लामाबाद लाहौर, कराची इस्लामाबाद लाहौर। ठीक है, हर शहर में जो है एम्प्लॉयज़ हैं मेरे और ये उनकी डिटेल है। आईडी वन का नाम क्या है? हारिस है, इसकी सैलरी टेन थाउजेंड है। ये कहाँ पे है? ये कराची में। तरीके से एक और एम्प्लॉय है, उसका नेम एहसान है, इसकी सैलरी बीस हज़ार है और ये कहाँ पे है? ये इस्लामाबाद में है। ठीक है, तो इसने मेरे डाटा ग्रुप किस तरीके से बनाया? इसने सिटी नेम तरीके से बना दिया। इसने कहा कि इस्लामाबाद के जो एम्प्लॉय हैं उन सबको टोटल सैलरी, यहाँ पे क्या लगाया हुआ है मैंने फंक्शन लगाया हुआ है सम सैलरी का। ठीक है, उन सबको जो सैलरी देता हूँ वो जाती है एक लाख चालीस हज़ार। जो कराची के एम्प्लॉयज़ हैं उनको जाती है डेढ़ लाख और जो लाहौर के हैं उनको कितनी आती है? एक लाख तीस हज़ार। ठीक है, इस तरीके से जो है मैं और भी जो है अगर मैं इसको करूँ group by, मैं करता हूँ group by आईडी, तो डाटा मेरा आईडी के हिसाब से ग्रुप में तब्दील हो जाएगा। City name select list because is not contain either aggregate function. अच्छा, ये जो है मेरा aggregate function में नहीं आ सकता। तो यहाँ तक जो है मेरे तकरीबन सारे क्लॉज इज नल, ठीक है, group by भी हो गए। तो ये जो है हमारा टॉपिक था आज का, क्या था? Aggregate function. Aggregate function क्या होता है अगर मुझे जो है कुछ कैलकुलेशन परफॉर्म करनी हो। और क्या क्या क्लॉज देखे हमने, इज नल और group by function. Next video में जो है इंशाल्लाह हम कोई दूसरा टॉपिक देखेंगे इसका।